jitu patwari ने कार्यकर्ताओं से कहा कि ये विश्वास दिलाता हूं कि बीजेपी जनवरी महीने में वादा अगर पूरा नहीं करेगी तो इन्हें वादे को याद दिलाने के लिए भोपाल में सबसे बड़ी रैली करेंगे। नवागत कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari ने राजधानी भोपाल के पीसीसी कार्यालय पहुंचकर पदभार ग्रहण कर लिया है। पदभार ग्रहण करने के बाद jitu patwari कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए बीजेपी पर जमकर बरसे। नवागत प्रदेश अध्यक्ष का पदभार ग्रहण करने के साथ ही jitu patwari ने भी अपना फोकस प्रदेश की आधी आबादी, किसान और लाडली बहनों पर कर दिया है। आम सभा को संबोधित करते हुए नवागत प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari ने विधानसभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू की तस्वीर हटाने और बाबा भीमराव अंबेडकर की तस्वीर लगाने पर कहा कि हम इनकी घृणा की राजनीति के खिलाफ खड़े होंगे। jitu patwari ने कार्यकर्ताओं से कहा कि आप सभी कार्यकर्ता सुबह से आए हुए हैं, मैं आपका स्वागत करता हूं, सत्कार करता हूं और ये विश्वास दिलाता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी अगर जनवरी महीने तक अपने वादे पूरे नहीं करेगी तो इन्हें वादे को याद दिलाने के लिए भोपाल में हम सबसे बड़ी रैली करेंगे, जिसे दो लाख कार्यकर्ता इस रैली में शामिल होंगे।
कांग्रेस पार्टी का एक एक कार्यकर्ता इस बार अध्यक्ष है और सारे पार्टी में एकजुटता क्या होती है, एक साथ मिलकर आइडियोलॉजी के लिए लड़ना क्या होता है और इक्यावन प्रतिशत वोट के लक्ष्य को प्राप्त करना क्या होता है, ये सारी भावनाओं के साथ कांग्रेस का कार्यकर्ता काम करेगा। सारे नेतागण काम करेंगे, सारे विधायक जो जनप्रतिनिधि है वो काम करेंगे, सारे संगठन के पदाधिकारी काम करेंगे। पहली बार, पहली बार ये भावना कि हम सब एक साथ एकजुट होकर कांग्रेस की आइडियोलॉजी घर घर लेके कैसे जाएं, लोकसभा के चुनाव में अच्छा परफॉर्मेंस कैसे दें और आने वाले सारे स्थानीय निकाय के चुनाव से लेके अगली विधानसभा तक कांग्रेस पार्टी संघर्ष कैसा करे, विपक्ष का सकारात्मक रोल प्ले कैसे हो जिसमें भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को वो मूर्त रूप दे, इसके लिए हम कैसे उनको मजबूर करें, ये सब भावना हमारे अंतर्मन में लक्ष्य को लेकर मैं यहाँ आया हूँ। धन्यवाद।
बीजेपी को वादा निभाने के लिए करेंगे मजबूर। प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari ने कहा कि हम बीजेपी को वादा निभाने के लिए मजबूर करेंगे। पटवारी ने कहा कि जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए हर जिले में जिसमें भारतीय जनता पार्टी अपने वादों को याद करे और उन्हें पूरा करे। तीन हजार रुपए क्विंटल गेहूं के दाम की भावना आम किसान की थी, ये कांग्रेस बीजेपी की भावना नहीं थी। भारतीय जनता पार्टी ने सत्ताईस सौ रुपए क्विंटल बोला है तो सत्ताईस सौ रुपए करना चाहिए। इन्होंने इकतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल धान का बोला है तो वो भी करना चाहिए। हर घर को रोजगार देना चाहिए। दो लाख नौकरियों का वादा किया है तो उसे निभाना चाहिए। साढ़े चार सौ रुपए का गैस सिलेंडर हर घर को जाना चाहिए। लाडली बहनों को देने होंगे तीन हजार रुपए। jitu patwari ने कहा कि शिवराज भैया चला गया है, लेकिन अब जीतू भैया है। लाडली बहनों से जो वादा किया है तीन हजार रुपए प्रति महीने का, उसे पूरा करना होगा। बहनों की रक्षा के लिए हम तैयार हैं। बीजेपी को मजबूर करेंगे कि लाडली बहनों को तीन हजार रुपया महीना दे। बस यही संकल्प हम सभी का होना चाहिए। यदि बीजेपी अपने वादों को पूरा नहीं करती है तो राजधानी भोपाल में दो लाख कार्यकर्ताओं के साथ रैली निकालेंगे।